हेलो एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ मोट और आलू की ऐसी टेस्टी सब्जी। ये राजस्थानी डिश है, टेस्टी होने के साथ हेल्थी भी है। हेल्थ बेनिफिट जानेंगे, बनाने का सही तरीका। तो फिर देर किस बात की, चलिए फटाफट से बनाना शुरू कर लेते हैं ये टेस्टी सी मोठ की सब्जी। मोठ की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले मोठ लेंगे और इक्वल कीजिएगा और इसका आगे वाला पीछे वाला पार्ट कट कर देंगे। अगर आप ऐसे इक्वल कट करके ये आगे वाला पीछे वाला पार्ट नहीं कट करेंगे, एक एक का आगे वाला और पीछे वाला पार्ट कट करेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। ऐसे कलेक्ट करके कट करोगे तो देखिए आगे वाला पीछे वाला पार्ट कितने जल्दी रिमूव हो चुका है और इसे कितनी जल्दी अपन ने कट कर लिया है। हाफ के जी मैंने यहाँ पर मोठ की फली ली है और उसी के अकॉर्डिंग सारा मेजरमेंट देखेंगे मसाले का। मोठ की फली कट करने से पहले भी आपको अच्छे से साफ़ करके वॉश करना है, कट कर लेने के बाद भी आपको अच्छे से वॉश करना है। तीन मीडियम साइज़ के आलू लेंगे, आप शुगर फ्री वाले भी ले सकते हो, मीठे वाले पीले आलू भी ले सकते हो। आलूओं को छीलकर आपको मीडियम साइज़ में कट कर लेना है। कुछ लोग आलू का बिना छिलके उतारे ही कट करते हैं, आप ऐसे भी कर सकते हो, लेकिन मैंने इनका छिलका उतार लिया है। मान लो आपने आलू पहले ही कट करके रख दिए हैं तो ऐसे बाहर खुला मत छोड़िएगा, वरना ये काले पड़ जाएंगे। पानी में डुबो कर रखिएगा तो ये बिल्कुल भी काले नहीं होंगे, जैसे आप मेरे आलू देख सकते हो। अब नीचे से गैस ऑन करके उतना पानी लेंगे कि आलू डूब जाए और इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। नाम मात्र की हल्दी पाउडर, ये हल्दी पाउडर इसलिए अपन ऐड करते हैं, ये जो इनका कलर वाइट वाइट सा है ना आलूओं का, वो सब्जी में बाद में अलग से नहीं दिखेंगे कि आलू अलग दिख रहे हैं, मोट की फली अलग दिख रही है। और इन्हें बॉईल कर लीजिएगा। आप चाहो इन्हें फ्राई भी कर सकते हो। अपने आलू बॉईल हो चुके हैं, अब नीचे से गैस बंद कर देंगे। आपको आलू ज़्यादा बॉईल नहीं करने हैं, वरना जैसे ही अपन सब्जी में मिक्स करेंगे खिचड़ी बन जाएगी। दूसरे गैस में मैंने पहले ही तेल गरम कर लिया है, दो टेबल स्पून ऑयल लेकर। इसमें जीरा डालेंगे और प्याज डालेंगे। चार मीडियम साइज के आप प्याज कट कर लीजिएगा। प्याज आप हरे वाले ले सकते हो, लाल प्याज है मेरी तरह लाल प्याज भी ले सकते हो, सफ़ेद प्याज आते हैं आप वो भी ले सकते हो। और इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। प्याज जैसे ही फ्राई होंगे मोट की जो फली है वो इसमें ऐड करेंगे।
अभी आप कोई भी मसाले ऐड मत कीजिएगा, पहले अपन मोट की फली को फ्राई करेंगे, पकाएंगे। इसके तीन चार बेनिफिट है। एक तो कम ऑयल में फ्राई हो जाएगी, बार बार पेंदे के नहीं चिपकेगी, जल्दी से पक जाएगी। अगर मसाले ऐड कर देंगे तो पकने में टाइम बार बार पेंदे के चिपकेगी। ये देखिए अपनी मोट की फली फ्राई हो चुकी है। अब आप इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कीजिएगा। मेरी लाल मिर्च पाउडर ज़्यादा स्पाइसी है तो मैं केवल इसमें हाफ चम्मच ऐड कर रही हूँ। अगर आपकी लाल मिर्च पाउडर कम स्पाइसी है तो आप थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में भी ऐड कर सकते हो। थोड़ा सा पानी डालेंगे कि मसाले जले ना। इस सब्जी में तीखा ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा तो तीखे का आपको मेजरमेंट ध्यान में रखना है कि ज़्यादा स्पाइसी नहीं करनी है, क्योंकि बिना रोटी के भी इंसान खाए तो आराम से खा सके। मोट की फली अपनी पहले ही फ्राई हो चुकी है तो मसाला पकने में इतना टाइम नहीं लगेगा। मसाला पककर तैयार हो चुका है, तेल ऊपर आ चुका है। जो अपन ने आलू बॉईल किए हैं वो इसमें डालेंगे। आलू का पानी निकाल लेना है, फिर ऐड कीजिएगा और एक मिनट तक चलाएंगे कि आलू अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए अपन ने आलू में हल्दी पाउडर ऐड किए हैं तो आलू सब्जी में अलग-अलग से नहीं दिख रहे हैं ना, मिक्स से हो गए हैं। सब्जी अपनी पककर तैयार हो चुकी है। अब नीचे से गैस बंद कर लीजिएगा और मैं इसे एक कटोरी में ट्रांसफ़र कर रही हूँ सब्जी को। हम्म, हम्म, मुंह में पानी आ गया ना देखते ही। प्रोटीन, विटामिन ऐसी भरपूर मात्रा पाई जाती है मोट की फली में। आप खाइए, बनाइए, बच्चों को, बड़ों को, सभी को खिलाइए। टिफ़िन में भी पैक कर सकते हो। मोट की फली और आलू की कॉम्बिनेशन बड़ा ही टेस्टी लगता है। मुझे उम्मीद है जो मैंने आपको मेजरमेंट बताया है बनाने का सही तरीका, वो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आपको पता है ही कि क्या करना है। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। मुझे उम्मीद है आप ये ज़रूर करेंगे।